टूडेंस वेलकम टू आवर यूटूब चैनल यहां पे रीट 2022 आवेदन पत्तर ओनलाइन संसोधन हेतु निर्देश और परकिरिया दिया गया है जिसमें हम देखेंगे कि क्या क्या हम चैन्ज कर सकते हैं और कैसे चैन्ज कर सकते हैं तो सबसे पहले दिया गए कि अब भेहर बज़े तक आप इसका संसोधन कर सकते हैं उसके बाद में है कि अतया आपसे आग रहा है कि आपके आवेदन में कोई संसोधन वाचनिय है तो आप कर लेए और उसके अंदर आप देख करके पूरा फोरम आपके पास प्रेंट आउट है उसमें देख ले कि क्या कुछ गलती है तो उसमें क्या संसोधन कैसे किया जा सकता है वो देख रहे हैं उक्त देगी दिनाक में संसोधन अवस्य कर लेए यदि संसोधन वाचनिय हैं उक्त दिनाक में कोई परिवर्टन नई दिनाक नहीं दी जाएगी यानि कि इसके बाद में कोई अन्य कोई दिनाक नहीं दी से रख़ाई Master और पिटा का नाम मता नाम और मुबाईल नंबर और प्रिक्सा के सितर लेवल वन लेवल तूँ उसको चैंज कर शकते और फोटो और अस्थाक्सर चैंज नहीं कर सकते हैं इतना चेंज नहीं कर सकते हैं इतना चेंज नहीं कर सकते हैं उसके बाद में आप यदि को लेंगविज चेंज करना है या अन्य कोई आपका डेटा चेंज हो गया है या फिर आधार का डिजिट चेंज हो गया है तो उसको आप चेंज कर सकते हो ठीक है अन्य और कुछ चेंज है आप नहीं कर सकते इनमें जो दे रखे हैं इनमें कोई चेंज आप नहीं कर पाओगी फिर उसके बाद में आगे दे रखे है सरव पर्थम आपसे आग रहा है कि प्रिंट आवेदन पत्र की जांस कर लें पूरा आपको देखना है उसको प्रिंट को और उसके बाद में कोई भी वांच नहीं है आपका संसोधन उसके अंदर दिखाई दे रहा है तो उसको आप गोला बना करके पहले से आप पूरा पढ़ लेना उसको पढ़ने के बाद जो उसके उपर एक OTP आएगा और OTP के बाद में वो 30 मिनट तक verify करवाएगा ठीक है उसमें आपको समय verify के एतू 30 मिनट का समय दिया जाएगा एक बार OTP बेजने के पर साथ computer browser को बंद ना करें ऐसा ना करें कि आपके पास OTP नहीं है यह आप computer को बंद कर दें computer को on रखें और OTP जैसे याति आप आगे की प्रिक्रिया जारी रखें फिर उसके बाद में दिया कि website का link है वो link हम आपको description box में दे देंगे या फिर आप read 2022 लगाएंगे वहां पर आप कर शकते हैं उस संसोधन को website पर उपलब द रहेएगा जिसमें चलान नंबर आवेदन पत्तर रजिस्ट दिया जाएगा और OTP आएगा OTP verify करने के बाद आपका आवेदन पत्तर खुल जाएगा और उसमें आप जैसे जैसे करना चाहते हैं वैसे आप कर सकते हैं यह OTP और किसी को आप ना बताएं आवेदन खुलने पर आपके नाम माता पीता मोबाइल नंबर प्रिक्षा के स्तर फोटो अस्ताकसर में कोई संसोदन कर सकते हैं आप अपने आवेदन पत्तर में किवल एक बार संसोदन कर सकते हैं यह द्यान में रखना आप पहले आराम से देख लेना आमें क्या संसोदन करना उसको राउंड कर लेना जो जो करना है और फिर आप इमितर पे या खुद कर वो आप सब संसोधित कर देदा उसके अंदर इसलिए आप शाग रहे है कि पूरो में प्रिंट किये गए आवेदन में जहां संसोधन चाते हैं संसोधन मारक कर ले में तत पस्छा संसोधन है तू पोर्टल पर जावें क्योंकि आप पोर्टल पर जाओ और जाने के बाद भी आप संसोधन नहीं कर पाओगे उसके बाद भी तूरूट या रह जाएगी तो बाद में नहीं होगा एक बार ही संसोधन किया जाएगा इसलिए पहले से आप नोट कर ले यानि मारक कर ले उसको ठीक है एक बार सब्मिट करने के बाद पुने संसोधन नहीं कर पाएंगे ठ फिर आप आमरे आपे comment कर सकते हैं, thank you.